हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel G Anmol production में। तो आज हम बात करेंगे कैनन के आर सिक्स कैमरे की कस्टम सेटिंग की। तो कस्टम सेटिंग क्या होती है? कस्टम सेटिंग में फ्रेंड्स, जो हमारे कैमरे के ऊपर डायल बटन दिया होता है उस पर तीन ऑप्शन दिए होते हैं, C one, C two, C three. हमें ये बटन किस प्रकार यूज करने हैं? जैसे हम पैलेस में गए, हमें हमें आइडिया लग जाता है कि हमारे पोजेज यहाँ पे होंगे, वहाँ पे हम अपना केल्विन, स्पीड, अपर्चर, आईएसओ सब ओके करके एक बार टेस्ट करके उस सेटिंग को हम सी वन पे या सी टू पे या सी थ्री पे जिस पे भी हम चाहें उस पे रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो इसका बेनिफिट क्या होता है, जैसे हमारा कोई फंक्शन चला हुआ है, मान के चलो हमारी स्टेज चली हुई है और स्टेज ख़त्म होते ही तुरंत हमें दूल्हा दुल्हन के पोज शूट करनी है। जैसे ही हमारी स्टेज ख़त्म होती है, हम कपल को उस लोकेशन पे ले जाके हमें सिर्फ वो सेटिंग सी वन या सी टू पे जिस पे भी हमने की है हम सी वन दबा देंगे, हमें वही सेटिंग मिलेगी जो हम कर चुके हैं। इसका बेनिफिट होता है कि हमारा काम फास्ट हो जाता है। कई बार टाइम की शॉर्टेज होती है, पार्टियां बोलती है दस मिनट मिलेंगी, पाँच मिनट मिलेंगी, तो इस टाइम की शॉर्टेज को देखते हुए हम कस्टम सेटिंग का यही बेनिफिट होता है कि हम अपनी सेटिंग पहले ही करके रखें। जैसे स्टेज की सेटिंग अलग रखो, आउटडोर की अलग रखो, धूप की अलग रखो, तो ये तीन बटन दिए हैं, तीनों पे हम अलग-अलग सेटिंग कर सकते हैं। तो ये सेटिंग कैसे करनी है, चलिए देखते हैं हम अपने कैनन के आर सिक्स कैमरे में। तो ये है हमारा Canon R6 camera और ये है हमारा डायल बटन। ये देखिए दोस्तों, इस पे ये दिए गए हैं C one, C two, C three, ठीक है। अब हमारा कैमरा है मैनुअल पे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारी स्पीड है सौ, अपर्चर है दो और I S O है हमारी दो सौ। तो अब हम क्या करेंगे, हम जाएंगे मेन्यू में और यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे हम जाएंगे पाँच नंबर पे। पाँच नंबर पे ये कस्टम शूटिंग मोड, इस पे गए और रजिस्टर्ड सेटिंग इस पे क्लिक किया। जिस पे भी हमें सेटिंग करनी है, जैसे ये सी वन पे हम कर लेते हैं, ओके। तो जो सेटिंग हमारी मैनुअल पे थी वही सेटिंग हमारी सी वन पे चली जाएगी। तो चलिए देखते हैं। अब हम यहाँ से करते हैं सी वन, ये सी वन मैंने कर दिया और ये देखिए दोस्तों, सी वन पे भी हमें वही सेटिंग मिली, स्पीड सौ, अपर्चर दो और I S O दो सौ। तो इस प्रकार हम सी वन पे, सी टू पे, सी थ्री पे तीनों पे अपनी अलग-अलग सेटिंग कर सकते हैं और अपना वेडिंग में फास्ट काम कर सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you दोस्तों।